नमस्कार दोस्तों, हम लोग डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पर ctet गणित में आए हुए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन। तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन क्या कहता है गणित पोर्शन का कि पैंतीस हज़ार तीन सौ बासठ में पाँच के स्थानीय मान, पाँच का स्थानीय मान, इसके अंकित मान में अंतर कितना है। तो आप जैसे ही क्वेश्चन को देखेंगे कि ऐसे क्वेश्चन बहुत से इसमें आए हुए हैं, तो पाँच का अंक स्थानीय मान कितना है देखेंगे यहाँ से, तो ये पाँच हज़ार, क्योंकि इसका हज़ारवीं पोजीशन पे है और अंकित मान पाँच है। जब डिफरेंस निकालेंगे तो कितना आ जाएगा चार हज़ार नौ सौ पंचानबे, क्योंकि वो अंतर पूछ रहा था। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। फिर उसने देखिए कि अगर हमारे आपने लेक्चर सुना होगा, इसकी जो पहले सीरीज हमने क्वेश्चन डाले हुए हैं, तो ऐसे बहुत से इसी प्रकार के क्वेश्चन आए हुए हैं। तो जैसे कि दस इकाई, दस दहाई और दस हज़ार, तो इसको जोड़ना है आपको। दस इकाई का मतलब क्या है, दस और टेन इंटू वन, फिर वो कह रहा है दस दहाई, तो दस गुणे दस, तो मतलब कितना हो जाएगा सौ, सौ। फिर वो कह रहा है दस हज़ार, तो कितना हो जाएगा दस और हज़ार, तो हज़ार का मतलब कितना हो गया एक हज़ार, तो यहाँ से हो जाएगा एक हज़ार इंटू टेन और इसको ऐड करना है, तो हमारे पास आ जाएगा one zero one one zero. This is the answer. तो हमारा कौन सा आंसर होगा इसमें, answer number three. Next question पे चलते हैं। अब आप बिल्कुल इसमें ऐसे क्वेश्चन किए भी हुए हैं तो आपको बहुत आसानी से क्वेश्चन निकल रहे होंगे। दो सौ दस के धनात्मक गुणनखंडों का योगफल है, तो धना दो सौ दस का धनात्मक गुणनखंड हम निकालेंगे दो सौ दस के। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि एक और दो सौ दस ये तो उसके गुणनखंड होंगे ही होंगे, प्लस का साइन लगाया। फिर जब दो से इसको डिवाइड करेंगे तो देखेंगे दो से डिवाइड हो जाता है, तो दो से डिवाइड होने के बाद रिजल्ट क्या आता है, रिजल्ट आएगा एक सौ पाँच। तो यहाँ से हम क्या करेंगे एक सौ पाँच लिखेंगे। फिर क्या करेंगे, तीन से डिवाइड करेंगे तो तीन से भी डिवाइड हो जाता है, तो प्लस थ्री प्लस रिजल्ट क्या आएगा तीन से डिवाइड करने के बाद सेवेंटी। फिर चार से डिवाइड नहीं होगा, फिर ये इसको हम पाँच से डिवाइड करेंगे, लास्ट में जीरो है तो पाँच से डिवाइड हो जाएगा, तो ये आ जाएगा पाँच प्लस पाँच से डिवाइड होने का रिजल्ट क्या आएगा फोर्टी टू प्लस सिक्स से भी डिवाइड हो जाएगा, तो सिक्स के बाद रिजल्ट क्या आएगा, सिक्स इसको डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा थर्टी फाइव। ये सारे उसके गुणनखंड यहाँ से निकाल लेंगे। सात से भी डिवाइड हो जाएगा तो सात सेवन प्लस थर्टी। नेक्स्ट में हम डिवाइड करेंगे इसको टेन से, तो टेन का ट्वेंटी वन आ जाएगा, तो ten plus twenty one. Next divide करेंगे, ये डिवाइड होगा फोर्टीन से, तो फोर्टीन और प्लस फिफ्टीन। ये सारे इसके धनात्मक गुणनखंड हैं। आप बहुत तेज़ी से करेंगे। इनको सबको क्या करना है, ऐड कर लेना है। गुणनखंडों का योगफल पूछ रहा है, तो योगफल कितना आ जाएगा, जब ऐड करेंगे इसको टोटल तो आ जाएगा पाँच सौ छिहत्तर, पाँच सौ छिहत्तर। तो हमारा ऑप्शन कौन हो गया, option first is correct. Next question देखेंगे कि यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर क्या कहता है कि गोरंग ने सोमवार को चार सही एक बटा दो घंटे, मंगलवार को एक सौ नब्बे मिनट, बुधवार को पाँच तीस से नौ तीस तक और शुक्रवार को दो सौ बीस मिनट कार्य किया। उसे एक घंटा कार्य करने के, यहाँ पर ध्यान देंगे कि उसको एक घंटा कार्य करने के ये फोर्टी टू रुपीज़ हैं, यहाँ पर फोर्टी टू रुपीज़ मिलते हैं। उसने सोमवार से लेकर शुक्रवार तक कुल कितना कमाया? तो हम सोमवार से लेकर शुक्रवार तक का पूरा डिटेल निकालेंगे, सोमवार का, मंगलवार का, बुधवार का और शुक्रवार का। तो देखेंगे यहाँ से सबसे पहले सोमवार को उसने कितने घंटे काम किए, तो हम मिनट में ही डायरेक्ट निकाल लेंगे। तो ये चार घंटे और हाफ हाफ आवर्स, तो मतलब कितना हो जाएगा दो सौ सत्तर मिनट, दो सौ सत्तर मिनट। फिर क्या आ जाएगा नेक्स्ट में वन नाइन्टी मिनट तो है ही है इसका। फिर नेक्स्ट में बुधवार को उसने जो पाँच बीस से नौ दस तक काम किया, तो इसमें हम डायरेक्टली मिनट निकाल लेंगे बुधवार को, मतलब उन्होंने कितना काम किया टोटल, पाँच से छः बीस, सात बीस, आठ बीस, तो आठ तीन घंटे सीधा सीधा हो गया और पचास मिनट और, तो मतलब तीन घंटा पचास मिनट का अगर मिनट में चेंज करेंगे तो दो सौ तीस मिनट आ जाएगा। सिमिलरली फिर उसने बृहस्पतिवार को नहीं काम किया, शुक्रवार को काम किया दो सौ बीस मिनट। तो सारे मिनट को जब हम ऐड कर लेंगे तो हमारा टोटल आ जाएगा नौ सौ, नौ सौ दस मिनट, नौ सौ दस मिनट, तो नौ सौ प्लस टेन, तो ये हमारा सीधा सीधा हो गया पंद्रह घंटे, क्योंकि पंद्रह और गुणे सिक्स, पंद्रह छक्का नब्बे, तो नाइन्टी हो गया ना। तो यहाँ से ये हो गया पंद्रह घंटे, पंद्रह घंटे दस मिनट, फिफ्टीन आवर्स और टेन मिनट, ये हमारा हो गया टोटल। अब उसको एक घंटे का बयालीस रुपये मिलता है, वो क्या कह रहा है, एक घंटे का बयालीस रुपये मिलता है, तो उसको दस मिनट का कितने मिल कितना मिलेगा, तो सिंपल वे में हम यहाँ से बात करेंगे, दस मिनट की बात करेंगे, दस मिनट का कितना मिलेगा, तो हम क्या करेंगे बयालीस, एक घंटे का तो सिक्सटी मिनट का, तो दस मिनट का सिक्स से डिवाइड कर देंगे तो ये आ जाएगा सात, सात रुपये उसको मिनट का हो गया। तो कितना सीधा सीधा हो गया, पंद्रह घंटे उसने काम किया, तो पंद्रह इंटू बयालीस प्लस सात, तो आंसर टोटल हो गया छः सौ सैंतीस रुपये, छः सौ सैंतीस। ये हमारा करेक्ट ऑप्शन हो गया, option number four. Next question पे चलते हैं। क्वेश्चन ये कह रहा है कि चार अंकों वाली सबसे बड़ी संख्या, तो चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या होती है, नाइन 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 नाइन, ये होती है चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या। फिर वो कहता है तीन अंकों वाली सबसे छोटी संख्या, तो तीन अंकों वाली सबसे छोटी संख्या क्या होती है, सौ, सौ होती तीन अंकों की। उसका योगफल पूछ रहा है सीधा सीधा, तो कितना आ जाएगा, nine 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 one ten zero, carry आया वन और टेन, तो वन जीरो जीरो नाइन नाइन, तो ऑप्शन नंबर थ्री। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, तो आप देख रहे हैं कि कितने सिंपल क्वेश्चन आते हैं, बस हमें ध्यान देना है। तो केवल क्वेश्चन की कैलकुलेशन गलत नहीं होना चाहिए और उसमें किसी प्रकार का आपका मिस्टेक नहीं हो। छब्बीस और छब्बीस शतांक का को लिखा जाता है, तो छब्बीस तो मतलब सीधा सीधा छब्बीस हो गया, और शतांक का मतलब क्या हो गया, शतांक का मतलब हो गया छब्बीस शतांक, तो छब्बीस इंटू वन अपॉन हंड्रेड, तो ये कितना आ गया पॉइंट, तो कितना आ जाएगा छब्बीस दशमलव छब्बीस, ये हो गया शतांक। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। क्या कह रहा है कि इसको सॉल्व करना है कि उन्नीस हज़ार नौ को आपको भाग करना है ग्यारह से, और नौ हज़ार नब्बे को भाग करना है ग्यारह से, दोनों को ग्यारह से ही भाग करना है, तो प्राप्त शेष फलों का योगफल। तो पहले क्या करेंगे, जब उन्नीस हज़ार नौ को हम ग्यारह से भाग करेंगे तो हमारा शेष फल आएगा एक, वन, इसको भाग कर लेंगे। दूसरा क्या है, जब हम नाइन ज़ीरो नाइन ज़ीरो को ग्यारह से भाग करेंगे तो हमारा शेष फल आएगा चार, और दो शेष फलों का गुणनफल, तो चार और गुणे वन करेंगे तो आंसर क्या आ जाएगा फोर। यही हमारा करेक्ट ऑप्शन हो गया फोर। नेक्स्ट कह रहा है कि ये क्वेश्चन इस टाइप का ctet में बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है कि इसमें कितने ये हैं, तो जैसे उसने कहा कि तीन सही एक बटा तीन, तो मीनिंग क्या हो गया इसका, तो इसका सीधा सीधा सा मीनिंग हो गया नौ और एक दस, मतलब दस बटे तीन में कितने एक बटे छः, तो इसको डिवाइड करते हैं एक बटे छः से, तो यहाँ से क्या आ जाएगा ये सिक्स अपॉन वन, तो थ्री टू जा सिक्स, तो कितने हैं टोटल बीस हैं, तो यहाँ से आंसर हो गया फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
क्या कह रहा है कि गुणनफल, इसका गुणनफल में से कौन सी संख्या घटाई जाए कि इतना प्राप्त हो। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इसका गुणन गुणा करेंगे इसकी one one zero nine one one zero nine into five zero five. जब इसका मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो हमारे पास आएगा आंसर आएगा five six zero zero four five. अब वो कह रहा है कि इसमें से हम क्या घटाएं कि इतना आ जाए, तो यही घटाएंगे यहाँ से, तो five zero five zero five zero इसको माइनस कर दिया तो हमारे पास आ गया five four nine nine five. यही हमारा क्या हो गया, करेक्ट आंसर हो गया five four nine nine five. Next question देखते हैं कि यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर्टी क्या कहता है कि निम्न में से कौन सा सही नहीं है। तो सही नहीं का मतलब है, पहले फर्स्ट देखते हैं कि वन एक मिली एक सेंटीमीटर का दशांश है। ध्यान देंगे क्वेश्चन में कि एक मिली जो है तो एक वन एम एम है, यहाँ पर, यहाँ पर एम एम है, मिमी होगा ये, यहाँ पर मिस मिसप्रिंट हो गया है मिमी, क्योंकि मिली और सेंटीमीटर का कोई वहाँ पर रिलेशन ही नहीं है, क्योंकि वो हमारा वॉल्यूम नापता है और ये हमारा डिस्टेंस का यहाँ पर मेजरमेंट है। तो वन एम एम की वो बात कर रहा है, तो वन एम एम देखेंगे तो क्या वो दशांश है एक सेंटीमीटर का, तो एक बटे दस हमें not correct बताना है। तो सही बात है कि वन एम एम जो होता है वो एक बटा दस सेंटीमीटर के बराबर होता है। दूसरा क्या कह रहा है कि एक किग्रा और बारह ग्राम इसके बराबर, तो एक किग्रा सीधा सीधा हो गया और बारह ग्राम एक हज़ार, बारह बटे एक हज़ार, तो यहाँ से यही आएगा one point zero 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 one two, तो ये भी सही है। थर्ड क्या कहता है कि दस मीटर और दस सेंटीमीटर को ऐसे लिखेंगे, दस मीटर और दस सेंट, तो दस मीटर को सेंटीमीटर जब बनाओगे तो दस सौ से मल्टीप्लाई करोगे तो ये कितना हो जाएगा एक हज़ार, और प्लस दस करोगे तो यही आ जाएगा आपका, ये भी करेक्ट है। फिर वो क्या कह रहा है कि ट्वेंटी थ्री अपॉन हंड्रेड, तो यहाँ से जब पॉइंट लगाओगे ये और ये तो कितना आ जाएगा जीरो पॉइंट टू थ्री, और लिखा कितना है टू पॉइंट थ्री, तो यही आपका गलत हो गया।